नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel current affairs by Ravi पर। आज के इस वीडियो में मैं आपको भारत में वर्तमान में कौन क्या है September 2022 तक अपडेटेड पढ़ाने वाला हूं। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। और फ्रेंड्स, मैंने इस वीडियो में सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं, तो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाली है। और फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको MCQs as well as one liner form में क्वेश्चन करवाने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन से हमारा पहला क्वेश्चन है, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी कि सेबी के चौथे पूर्णकालिक सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन डी अनंत नारायण गोपाल कृष्णन। तो अनंत नारायण गोपाल कृष्णन को सेबी के चौथे पूर्णकालिक सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है। ये इनका पिक्चर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से जान लेते हैं फ्रेंड्स। अन्य तीन पूर्णकालिक सदस्यों के नाम भी अब आपको बताता हूँ। पहले हैं एस के मोहंती, अनंत बरुआ और अश्विनी भाटिया। तो ये तीन हैं और चौथे अभी ये अनंत नारायण गोपाल कृष्णन बने हैं पूर्णकालिक सदस्य सेबी के। अब मैं आपको फ्रेंड्स सेबी के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूँ। इसका फुल फॉर्म है securities and exchange board of India. Bharat में जितने भी शेयर मार्केट है फ्रेंड्स, जैसे NSE, BSE, NSE national stock exchange है, बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, तो इन्हें सेबी ही रेगुलेट करता है। और इसकी स्थापना फ्रेंड्स 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे में हुई है। मुख्यालय इसका मुंबई में है। अध्यक्ष हैं सेबी की माधवी पुरी बुच, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी डीआरडीओ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड्स, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। सही आंसर है ऑप्शन बी समीर वी कामत। तो समीर वी कामत डीआरडीओ के नए अध्यक्ष बने हैं और इन्होंने फ्रेंड्स जी सतीश रेड्डी का स्थान लिया है। ये ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो फ्रेंड्स अब मैं आपको डीआरडीओ के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूँ। इसका फुल फॉर्म है defence research and development organisation. Hindi में इसे रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन कहते हैं। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई है। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। और फ्रेंड्स सिंधु नेत्र उपग्रह को भी डीआरडीओ ने विकसित किया है। पिछले दिनों ये काफ़ी न्यूज़ में था, ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, भारत की पहली महिला आदिवासी राष्ट्रपति कौन बनी है? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। सही आंसर है ऑप्शन सी द्रौपदी मुर्मू। तो फ्रेंड्स द्रौपदी मुर्मू भारत की पहली महिला आदिवासी राष्ट्रपति बनी है और ये पंद्रहवें नंबर की राष्ट्रपति हैं भारत की, ये आपको याद रखना है। और ये संथाल जनजाति से संबंध रखती हैं, ये भी आपको याद रखना है, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। और फ्रेंड्स भारत के पंद्रहवीं जो राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू, उनके नए सचिव राजेश वर्मा ये बने हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, भारतीय शेयर बाजार बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है option B S S Mundra. तो S S Mundra friends BSE यानी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के नए अध्यक्ष बने हैं। अब मैं आपको बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूं। फ्रेंड इसकी स्थापना 9 जुलाई 1875 में हुई है। मुख्यालय इसका मुंबई में है। अध्यक्ष हैं इसके S S Mundra, MD and CEO हैं आशीष कुमार चौहान, ये भी आपको याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय प्रतिरक्षा विज्ञान संस्थान यानी एन डबल आई के नए निदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए देवाशीष मोहंती। तो देवाशीष मोहंती एन डबल आई के नए निदेशक बने हैं। एन डबल आई का full form friends national institute of immunology. इसकी स्थापना फ्रेंड्स 24 जून 1981 में हुई है। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी कि एनएसजी के नए महानिरीक्षक कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए प्रवीण छाबड़ा। तो प्रवीण छाबड़ा एनएसजी के नए महानिरीक्षक बने हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड आतंकवाद विरोधी गतिविधियों से निपटने के लिए एक संघीय आकस्मिक बल है और इसे ब्लैक कैट्स के नाम से भी जाना जाता है, ये आपको याद रखना है। अब मैं आपको एनएसजी के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूँ। इसका फुल फॉर्म है नेशनल सिक्योरिटी गार्ड। इसकी स्थापना 1986 में हुई है। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। महानिरीक्षक हैं इसके एम ए गणपति, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है हमारा, national bank for financing infrastructure and development NABFID के नए प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए राज किरण राय। तो राज किरण राय फ्रेंड्स NABFID के नए प्रबंध निदेशक बने हैं, ये आपको याद रखना है। अब मैं आपको NABFID के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूँ। इसका फुल फॉर्म है national bank for financing infrastructure and development. ये बैंक आंशिक रूप से भारत में किसी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट में प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से निवेश लाने के लिए स्थापित किया गया है, ये आपको याद रखना है। और इसकी स्थापना फ्रेंड्स 2021 में हुई है। मुख्यालय इसका मुंबई में है। अध्यक्ष है इसके के वी कामत, ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय खुफिया ग्रिड यानी कि एनएटी ग्रिड के नए सीईओ कौन बने हैं? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। सही आंसर है ऑप्शन सी पीयूष गोयल। तो पीयूष गोयल नेट ग्रिड के नए सीईओ हैं, ये आपको याद रखना है। इन्होंने फ्रेंड्स आशीष गुप्ता का स्थान लिया है, ये भी आपको याद रखना है। अब मैं आपको नेशनल इंटेलिजेंस ग्रिड के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूँ फ्रेंड्स। नेट ग्रिड आतंकवाद विरोधी उद्देश्य के लिए एकीकृत इंटेलिजेंस मास्टर्स डेटाबेस संरचना है, जो संदिग्ध आतंकवादियों को ट्रैक करने और आतंकवादी हमलों को रोकने में विभिन्न खुफिया एजेंसियों की सहायता करता है, ये आपको याद रखना है। इसकी स्थापना फ्रेंड्स 2009 में हुई थी। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। अगला प्रश्न, केंद्र सरकार ने भारतीय रिजर्व बैंक के केंद्रीय बोर्ड में स्वतंत्र निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया है? सही आंसर है ऑप्शन ई उपयुक्त सभी को। तो सतीश काशीनाथ मराठे, रेवती अय्यर, सचिन चतुर्वेदी और स्वामीनाथन गुरुमूर्ति, ये सभी ही स्वतंत्र निदेशक बने हैं आरबीआई में, ये आपको याद रखना है। अब मैं आपको आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूँ फ्रेंड्स। भारत में जितने भी बैंक हैं उन्हें आरबीआई रेगुलेट करता है, ये आपको याद रखना है। और friends reserve bank of India की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। काफ़ी सारे एग्जाम्स में ये डायरेक्टली डेट पूछी गई है, ये आपको याद रखना है। और फ्रेंड्स आरबीआई की जो स्थापना है वो किस अधिनियम के प्रावधानों के अनुसार हुई है, तो ये भी आपको याद रखना है, भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 के अनुसार।
और मुख्यालय इसका मुंबई महाराष्ट्र में और वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास, ये भी आपको याद रखना है। फ्रेंड्स, आपको हमारी बुक का काफ़ी ज़्यादा इंतज़ार था, तो ये इंतज़ार आपका खत्म हो गया। हमारी Current Affairs की अर्धवार्षिकी बुक लॉन्च हो चुकी है, जिसमें हमने जनवरी से जून तक के सभी Current Affairs को टॉपिक वाइज वन लाइनर फॉर्म में और एमसीक्यूज फॉर्म में आपके लिए प्रोवाइड करवाया है। और इस बुक के लास्ट में हमने पंद्रह टेस्ट के सेट्स भी रखे हैं, जिससे कि आपकी Current Affairs की काफ़ी अच्छे तरीके से तैयारी हो जाएगी। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये बुक आपको हर एक एग्जाम में काफ़ी मदद करने वाली है। और इस बुक को आप अमेजॉन और फ्लिपकार्ट से बाय कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा। और फ्रेंड्स, जब भी आप इस बुक को बाय करें तो इस पर हमारे चैनल के ट्रेडमार्क को देखकर ही बाय करें। Next question, Dabur India limited के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए मोहित बर्मन। तो मोहित बर्मन डाबर इंडिया लिमिटेड के नए अध्यक्ष हैं और मोहित बर्मन ने फ्रेंड्स अमित बर्मन का स्थान लिया है, ये आपको याद रखना है। अब मैं आपको डाबर इंडिया लिमिटेड के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूँ। ये एक भारतीय बहुराष्ट्रीय उपभोक्ता सामान कंपनी है। इसकी स्थापना अठारह सौ चौरासी में हुई है। मुख्यालय इसका गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में है और संस्थापक थे इसके एम के बर्मन, ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद सी एस I R की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी है? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। सही आंसर है ऑप्शन डी नल्ला थम्बी क्लाईसेल्वी। तो ये आपको याद रखना है कि नल्ला थम्बी क्लाईसेल्वी सी एस I R की पहली महिला महानिदेशक बनी है। नल्ला थम्बी क्लाईसेल्वी वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद की पहली महिला महानिदेशक बनी है। इन्होंने शेखर मंडे का स्थान लिया है, यह भी आपको याद रखना है। सी एस I R का full form friends council of scientific and industrial research. इसकी स्थापना 26 सितंबर 1942 में हुई है। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। अगला प्रश्न, भारत के नए उपराष्ट्रपति कौन बने हैं? ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर है ऑप्शन ए जगदीप धनखड़। तो फ्रेंड्स जगदीप धनखड़ भारत के नए उपराष्ट्रपति हैं, ये आपको याद रखना है। एनडीए उम्मीदवार जगदीप धनखड़ ने कुल 725 वोटों में से 528 वोट लेकर भारत के उपराष्ट्रपति पद का चुनाव जीत लिया है और इन्होंने फ्रेंड्स एम वेंकैया नायडू का स्थान लिया है, ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, भारत के उनचासवें मुख्य न्यायाधीश यानी कि सीजेआई कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए उदय उमेश ललित, यानी कि यू यू ललित भारत के उनचासवें मुख्य न्यायाधीश हैं, ये आपको याद रखना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से जान लेते हैं। उदय उमेश ललित दो महीने दो हफ्ते यानी कि कुल पचहत्तर दिन तक भारत के मुख्य न्यायाधीश बने रहेंगे और फिर उसके बाद पचासवें मुख्य न्यायाधीश आएंगे भारत के जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, ऑयल इंडिया लिमिटेड के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी रंजीत रथ। तो रंजीत रथ फ्रेंड्स ऑयल के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक हैं, ये आपको याद रखना है।
और इन्होंने फ्रेंड्स सुशील चंद्र मिश्रा का स्थान लिया है, ये आपको याद रखना है। ऑयल इंडिया लिमिटेड की स्थापना फ्रेंड्स 18 फरवरी 1959 को हुई है। मुख्यालय इसका नोएडा उत्तर प्रदेश में है, ये भी आपको याद रखनी है इन्फॉर्मेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी आईसीएआर के नए महानिदेशक कौन बने हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। सही आंसर है ऑप्शन डी हिमांशु पाठक। तो फ्रेंड्स हिमांशु पाठक आईसीएआर के नए महानिदेशक बने हैं और इन्होंने फ्रेंड्स त्रिलोचन महापात्र का स्थान लिया है, ये आपको याद रखना है। आईसीएआर के बारे में अब आपको इन्फॉर्मेशन देता हूँ। इसका फुल फॉर्म है Indian council of agriculture research, Hindi में इसे भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद कहते हैं। इसकी स्थापना 15 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस में हुई है। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो का कंटेंट और क्वालिटी पसंद आ रही है तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। अगला प्रश्न, प्रेस सूचना ब्यूरो पीआईबी के नए प्रधान महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी सत्येंद्र प्रकाश। तो सत्येंद्र प्रकाश पीआईबी यानी कि प्रेस सूचना ब्यूरो के नए प्रधान महानिदेशक बने हैं। सत्येंद्र प्रकाश ने जयदीप भटनागर का स्थान लिया है, यह भी आपको याद रखना है। पीआईबी का फुल फॉर्म है प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो। इसकी स्थापना फ्रेंड्स 1919 में हुई है। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। अगला प्रश्न, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई के नए एथिक्स ऑफिसर और लोकपाल कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी विनीत सरन। तो विनीत सरन फ्रेंड्स बीसीसीआई के नए एथिक्स ऑफिसर और लोकपाल बने हैं, ये आपको याद रखना है। बीसीसीआई का full form friends board of control for cricket in India. तो भारत में जितने भी क्रिकेट मैच होते हैं उन्हें बीसीसीआई रेगुलेट करता है। इसकी स्थापना 1928 में हुई है। मुख्यालय इसका मुंबई में है। सीईओ हैं इसके हेमंत अमीना, सचिव हैं इसके जय शाह और अध्यक्ष हैं बीसीसीआई के सौरव गांगुली, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, खादी और ग्रामोद्योग आयोग यानी कि केवीआईसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर है ऑप्शन सी मनोज कुमार। तो मनोज कुमार फ्रेंड्स केवीआईसी के नए अध्यक्ष हैं, ये आपको याद रखना है। केवीआईसी का full form friends Khadi and village industries commission, Hindi में इसे खादी और ग्रामोद्योग आयोग कहते हैं। इसकी स्थापना 1956 में हुई है। मुख्यालय इसका मुंबई में है। अगला प्रश्न, ग्रामीण विद्युतीकरण निगम लिमिटेड के नए निदेशक तकनीकी वर्ग में कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी वी के सिंह। तो वी के सिंह फ्रेंड्स ग्रामीण विद्युतीकरण निगम लिमिटेड के नए निदेशक तकनीकी वर्ग में हैं, ये आपको याद रखना है। आरईसी लिमिटेड का full form friends rural electrification corporation limited. इसकी स्थापना 25 जुलाई 1969 को ही है। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। Next question, national stock exchange NSE के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए आशीष कुमार चौहान। तो आशीष कुमार चौहान एनएसई के नए एमडी और सीईओ हैं। अब मैं आपको एनएसई के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूँ। इसका फुल फॉर्म है national stock exchange. National stock exchange Bharat का सबसे बड़ा और तकनीकी रूप से अग्रणी स्टॉक एक्सचेंज है। इसका मुख्यालय फ्रेंड्स मुंबई में है। स्थापना इसकी उन्नीस सौ बावन में हुई है, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है option A doctor Manoj Soni, ये आपको याद रखना है।
अब मैं आपको यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के बारे में इन्फॉर्मेशन देता हूँ फ्रेंड। हिंदी में इसे संघ लोक सेवा आयोग कहते हैं। इसकी स्थापना 1 अक्टूबर 1926 में हुई है। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। अध्यक्ष हैं इसके डॉक्टर मनोज सोनी। ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, कर्मचारी चयन आयोग यानी कि एसएससी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी एस किशोर। तो एस किशोर एसएससी के नए अध्यक्ष हैं, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी सीबीएसई की नई अध्यक्ष कौन बनी है? सही आंसर है ऑप्शन बी निधि छिब्बर। तो निधि छिब्बर फ्रेंड्स सीबीएसई की वर्तमान में अध्यक्ष हैं, ये आपको याद रखना है। सीबीएसई का फुल फॉर्म है central board of secondary education, Hindi में इसे केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड कहते हैं। इसकी स्थापना 2 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस में हुई है। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। अगला प्रश्न, नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए परमेश्वरन अय्यर। तो परमेश्वरन अय्यर नीति आयोग के नए सीईओ हैं। नीति का फुल फॉर्म है friends national institution for transforming India, Hindi में इसे राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान कहते हैं। इसकी स्थापना 1 जनवरी 2015 को हुई है। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। अध्यक्ष हैं इसके नरेंद्र मोदी और उपाध्यक्ष हैं सुमन के बेरी। ये आपको इन्फॉर्मेशन याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय थल सेना के नए प्रमुख कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी मनोज पांडे। तो मनोज पांडे भारतीय थल सेना के नए प्रमुख हैं। अब मैं आपको भारतीय थल सेना यानी कि इंडियन आर्मी के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूँ। इसकी स्थापना 1 अप्रैल अठारह सौ पचानवे में हुई है। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। भारतीय थल सेना दिवस हम 15 जनवरी को मनाते हैं। अगला प्रश्न, mini Ratna company RailTel corporation of India limited के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी संजय कुमार। तो Sanjay Kumar RailTel corporation of India limited के नए अध्यक्ष हैं। रेलटेल की स्थापना फ्रेंड्स September 2000 में हुई है। मुख्यालय इसका गुरुग्राम हरियाणा में है। अगला प्रश्न, गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के नए प्रमुख कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन डी ब्रजेश कुमार उपाध्याय। तो ब्रजेश कुमार उपाध्याय गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के नए प्रमुख हैं, ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट बॉडी है ये। गोवा शिपयार्ड लिमिटेड की स्थापना फ्रेंड्स उन्नीस सौ सत्तावन में हुई है। मुख्यालय इसका गोवा में है। अगला प्रश्न, gas authority of India limited यानी कि गेल के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए संदीप कुमार गुप्ता। तो संदीप कुमार गुप्ता गेल के नए अध्यक्ष हैं, ये आपको याद रखना है। गेल इंडिया का full form friends gas authority of India limited, इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में हुई है। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। अगला प्रश्न, सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी तेल और प्राकृतिक गैस निगम यानी कि ओएनजीसी विदेश लिमिटेड के नए प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी राजश्री गुप्ता। तो राजश्री गुप्ता फ्रेंड्स ओएनजीसी विदेश लिमिटेड के नए प्रबंध निदेशक हैं। ओएनजीसी विदेश लिमिटेड की स्थापना फ्रेंड्स 1965 में हुई है। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। अगला प्रश्न, भारतीय उद्योग परिसंघ यानी कि सी डबल आई ने वर्ष 2022-23 के लिए अपने अध्यक्ष के रूप में किसे नामित किया है? सही आंसर है ऑप्शन बी आर दिनेश को। तो ये आपको याद रखना है।
सी डबल आई का फुल फॉर्म है friends confederation of Indian industries. भारतीय उद्योग परिसंघ की स्थापना फ्रेंड्स अठारह में हुई है, मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। अगला प्रश्न, भारत के 25वें मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। सही आंसर है ऑप्शन बी राजीव कुमार। तो राजीव कुमार भारत के 25वें मुख्य चुनाव आयुक्त हैं, ये आपको याद रखना है। और फ्रेंड्स हाल ही में भारत के नए उप चुनाव आयुक्त भी बने हैं, वो हैं आर के गुप्ता, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, भारत के नए नौसेना प्रमुख कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन डी आर हरि कुमार। तो आर हरि कुमार फ्रेंड्स भारतीय नौसेना के नए प्रमुख हैं, ये आपको याद रखना है। अब मैं आपको भारतीय नौसेना यानी कि इंडियन नेवी के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूँ। इसका मुख्यालय फ्रेंड्स नई दिल्ली में है। नौसेना दिवस हम 4 दिसंबर को मनाते हैं और नौसेना के प्रमुख हैं आर हरि कुमार, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, सशस्त्र सीमा बल एसएसबी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर है ऑप्शन बी एस एल थायोसेन। तो एस एल थायोसेन एसएसबी के नए महानिदेशक हैं, ये आपको याद रखना है। अब मैं आपको सशस्त्र सीमा बल के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूं फ्रेंड्स। इसकी स्थापना 20 दिसंबर उन्नीस में हुई है, मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है, मोटो है इसका service security and brotherhood. Next question, भारतीय वायुसेना के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए संजीव कपूर। तो संजीव कपूर भारतीय वायुसेना के नए महानिदेशक हैं, ये आपको याद रखना है। अब मैं आपको भारतीय वायुसेना यानी कि इंडियन एयरफोर्स के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूँ फ्रेंड्स। इसकी स्थापना 8 अक्टूबर 1932 को हुई है, मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। वायुसेना दिवस हम 8 अक्टूबर को मनाते हैं। वायुसेना के उप प्रमुख हैं संदीप सिंह। भारतीय वायुसेना के नए प्रमुख हैं विवेक राम चौधरी, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न हमारा, नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो यानी कि बीसीएएस के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए जुल्फिकार हसन। तो फ्रेंड्स जुल्फिकार हसन बीसीएएस के नए महानिदेशक हैं, ये आपको याद रखना है। बीसीएएस का फुल फॉर्म है bureau of civil aviation security, Hindi में से नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो कहते हैं। इसकी स्थापना जनवरी 1978 में हुई है, यह आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, भारतीय सेना के नए deputy chief of army staff कौन बने हैं? Most important question, correct answer is option D Chennira Bansi Ponnappa. तो चनीरा बंसी पोनप्पा भारतीय सेना के नए deputy chief of army staff हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय कोशिका विज्ञान केंद्र के नए निदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है option B doctor Mohan Wani. तो डॉक्टर मोहन वानी राष्ट्रीय कोशिका विज्ञान केंद्र के नए निदेशक हैं और इस केंद्र की स्थापना फ्रेंड्स 1986 में हुई है, मुख्यालय इसका पुणे महाराष्ट्र में है। अगला प्रश्न, एयर कार्गो फोरम इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी यशपाल शर्मा। तो Yashpal Sharma friends air cargo forum India के नए अध्यक्ष हैं, ये आपको याद रखना है।
एसीएफआई यानी कि कार्गो ऑपरेशन की समस्याओं को सुलझाने के लिए सभी संबंधित एजेंसियों द्वारा गठन किया गया एक संगठन है, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, केंद्र सरकार ने न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी कि एमएसपी व्यवस्था को मजबूत करने के लिए गठित समिति का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया है? सही आंसर है ऑप्शन ए संजय अग्रवाल को, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, भारतीय विश्वविद्यालय संघ एआईयू के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए सुरंजन दास। तो सुरंजन दास एआईयू के नए अध्यक्ष हैं। एआईयू का full form friends association of Indian universities, इसकी स्थापना 1925 में हुई है, मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। अगला प्रश्न, भारतीय थल सेना के नए उपाध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए बी एस राजू। तो बी एस राजू फ्रेंड्स भारतीय थल सेना के नए उपाध्यक्ष हैं, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, सैन्य अभियान के नए महानिदेशक यानी डीजीएमओ कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए मनोज कुमार कटियार। तो मनोज कुमार कटियार डीजीएमओ है भारत के, ये आपको याद रखना है। डीजीएमओ का full form friends director general of military operations. अगला प्रश्न, भारतीय तटरक्षक के 24वें महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी वीरेंद्र सिंह पठानिया। तो वीरेंद्र सिंह पठानिया फ्रेंड्स भारतीय तटरक्षक यानी कि आईसीजी के 24वें महानिदेशक हैं, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, भारत के पहले राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक एनएमएससी कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन डी जी अशोक कुमार, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, भारत के मुख्य हाइड्रोग्राफर कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी अधीर अरोड़ा। तो अधीर अरोड़ा भारत के मुख्य हाइड्रोग्राफर हैं, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल आईटीबीपी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी संजय अरोड़ा। तो फ्रेंड्स संजय अरोड़ा आईटीबीपी के नए महानिदेशक हैं, ये आपको याद रखना है। अब मैं आपको आईटीबीपी यानी कि इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूँ। हिंदी में से भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल कहते हैं। इसकी स्थापना 24 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में हुई है। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। डायरेक्टर जनरल है इसके संजय अरोड़ा, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग यानी कि रो के फिर से अध्यक्ष कौन बने हैं? इंपॉर्टेंट बॉडी है ये फ्रेंड्स। सही आंसर है ऑप्शन ए सामंत गोयल। तो सामंत गोयल फ्रेंड्स रो के फिर से अध्यक्ष बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय डोपिंग विरोधी संस्था यानी कि नाडा के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए सिद्धार्थ सिंह लोंगजाम, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय अन्वेषण विभाग यानी सीबीआई के महानिदेशक कौन है? सही आंसर है ऑप्शन सी सुबोध कुमार जायसवाल। तो सुबोध कुमार जायसवाल सीबीआई के महानिदेशक हैं, ये आपको याद रखना है। सीबीआई का full form friend central bureau of investigation, Hindi में से केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो कहते हैं। इसकी स्थापना 1 अप्रैल उन्नीस को हुई है। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। अगला प्रश्न, 2022 में भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? सही आंसर है ऑप्शन बी अजीत डोभाल, ये आपको याद रखना है।
अगला प्रश्न है, सीमा सुरक्षा बल यानी कि बीएसएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी पंकज कुमार सिंह। तो पंकज कुमार सिंह बीएसएफ के नए महानिदेशक हैं, ये आपको याद रखना है। अब मैं आपको बीएसएफ यानी कि बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, जिसे कि हिंदी में सीमा सुरक्षा बल कहते हैं, इसके बारे में इंफॉर्मेशन देता हूँ। इसकी स्थापना 1 दिसंबर 1965 में हुई है। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। मोटो है इसका जीवन प्रयत्न कर्तव्य, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी कि सीआरपीएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन डी कुलदीप सिंह। तो कुलदीप सिंह फ्रेंड्स सीआरपीएफ के नए महानिदेशक हैं, ये आपको याद रखना है। अब मैं आपको सीआरपीएफ यानी कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, जिसे हिंदी में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल कहते हैं, इसके बारे में इंफॉर्मेशन देता हूँ। इसकी स्थापना फ्रेंड्स 27 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस में हुई है। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। महानिरीक्षक हैं इसके पी एस रानी से और मोटो है इसका सेवा और निष्ठा, ये आपको याद रखना है। फ्रेंड्स हमारी अर्धवार्षिक Current Affairs की बुक लॉन्च हो चुकी है, जिसमें हमने जनवरी से जून तक के सभी Current Affairs को टॉपिक वाइज एमसीक्यूज फॉर्म में और वन लाइनर फॉर्म में आपके लिए प्रोवाइड करवाया है। और इस बुक के लास्ट में हमने 15 टेस्ट के सेट्स भी रखे हैं, जिससे कि आपकी Current Affairs की काफ़ी अच्छे तरीके से तैयारी हो जाएगी। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये बुक आपको हर एक एग्जाम में काफ़ी मदद करने वाली है। और इस बुक को आप अमेजॉन और फ्लिपकार्ट से भी बाय कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा। और फ्रेंड्स जब भी आप इस बुक को बाय करें तो इस पर हमारे चैनल के लोगों को देखकर ही बाय करें। अगला प्रश्न, चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन डी मनोज मुकुंद नरवणे। तो Manoj Mukund Naravane chief of staff committee हैं, ये आपको याद रखना है, उसके नए अध्यक्ष। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो यानी एनसीआरबी के नए निदेशक कौन बने हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सही आंसर है ऑप्शन सी विवेक गोगिया। तो विवेक गोगिया एनसीआरबी के नए निदेशक हैं, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड यानी कि सीबीआईसी का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी विवेक जोहरी को। तो ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो एनसीबी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। सही आंसर है ऑप्शन डी सत्यनारायण प्रधान। तो सत्यनारायण प्रधान एनसीबी के नए महानिदेशक हैं, ये आपको याद रखना है। एनसीबी का full form friends narcotics control bureau. इसकी स्थापना 17 मार्च 1986 में हुई है। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। महानिदेशक है इसके सत्यनारायण प्रधान, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय आपदा मोचन बल एनडीआरएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए अतुल करवाल। तो अतुल करवाल फ्रेंड्स एनडीआरएफ के नए महानिदेशक हैं, ये आपको याद रखना है। एनडीआरएफ का फुल फॉर्म है friends national disaster response force, Hindi में इसे राष्ट्रीय आपदा मोचन बल कहते हैं। इसकी स्थापना 19 जनवरी 2006 में हुई है। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। महानिदेशक है इसके अतुल करवाल। एनडीआरएफ का मोटो है आपदा सेवा सदैव, ये आपको याद रखना है।
अगला प्रश्न, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सीआईएसएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन डी शीलवर्धन सिंह। तो ये आपको याद रखना है। अब आपको सीआईएसएफ यानी कि सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, जिसे हिंदी में केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, इसके बारे में इंफॉर्मेशन देता हूँ फ्रेंड्स। इसकी स्थापना फ्रेंड्स 10 मार्च 1969 को ही है। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। महानिदेशक है इसके शीलवर्धन सिंह। अगला प्रश्न, किनको वन महानिदेशक और विशेष सचिव नियुक्त किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी सीपी गोयल को। ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, नेशनल कैडेट कोर यानी कि एनसीसी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन डी गुरबीर पाल सिंह। तो गुरबीर पाल सिंह एनसीसी के नए महानिदेशक हैं, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, किसे सीमा सड़क संगठन यानी कि बीआरओ का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन डी राजीव चौधरी को। ये आपको याद रखना है कि राजीव चौधरी बीआरओ के नए महानिदेशक हैं, ये आपको याद रखना है। बीआरओ का full form friends border roads organisation, Hindi में इसे सीमा सड़क संगठन कहते हैं। इसकी स्थापना 7 मई 1960 को ही है। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। महानिदेशक हैं राजीव चौधरी। अगला प्रश्न, रक्षा खुफिया एजेंसी डीआईए के नए प्रमुख कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है ऑप्शन डी जीएवी रेड्डी। तो ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, भारतीय खुफिया एजेंसी इंटेलिजेंस ब्यूरो आईबी के नए निदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी तपन कुमार डेका। तो ये आपको याद रखना है। आईबी फ्रेंड्स यानी कि इंटेलिजेंस ब्यूरो की स्थापना अठारह में हुई है। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए दिनकर गुप्ता। ये आपको याद रखना है। एनआईए का फुल फॉर्म है फ्रेंड्स नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, जिसे हिंदी में राष्ट्रीय जांच एजेंसी कहते हैं। इसकी स्थापना 2009 में हुई है। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। अगला प्रश्न, रक्षा मंत्रालय में नए सलाहकार यानी कि एडवाइजर कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए विनोद जी खंडारे। तो ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय रक्षा कॉलेज एनडीसी के नए प्रमुख कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी मनोज कुमार मागो। ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। अगला प्रश्न, भारत की नई लेखा महानियंत्रक यानी कि सीजीए कौन बनी है? सही आंसर है ऑप्शन सी सोनाली सिंह। ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद यानी कि एनसीईआरटी के नए निदेशक कौन बने हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। सही आंसर है ऑप्शन डी दिनेश प्रसाद सकलानी। तो दिनेश प्रसाद सकलानी एनसीईआरटी के नए निदेशक हैं, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है option B M Jagdish Kumar. ये आपको याद रखना है।
अगला प्रश्न, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड सीबीडीटी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी नितिन गुप्ता। तो नितिन गुप्ता फ्रेंड्स सीबीडीटी के नए अध्यक्ष हैं, ये आपको याद रखना है। सीबीडीटी का फुल फॉर्म है central board of direct taxes. इसकी स्थापना फ्रेंड्स 1 जनवरी उन्नीस में हुई है, मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। तो फ्रेंड्स अब हम क्वेश्चंस एमसीक्यूज फॉर्म में पढ़ने वाले हैं। आरबीआई का नया डिप्टी गवर्नर किसे नियुक्त किया गया है? तो तीन है फ्रेंड्स ये, M Rajeshwar Rao, M K Jain, T Ravishankar और एम डी पात्रा, टोटल चार हो गए। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? गोविंदा राजुलू चिंताला, ये आपको याद रखना है। भारतीय प्रेस परिषद पीसीआई की नई अध्यक्ष कौन बनी है? रंजना प्रकाश देसाई, ये आपको याद रखना है। राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र के नए महानिदेशक कौन बने हैं? राजेश केरा। भारत के नए प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार कौन बने हैं? अजय कुमार सूद। भारत के नए मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन बने हैं? वी अनंत नागेश्वरन, ये आपको याद रखना है। भारत के नए उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन बने हैं? विक्रम मिस्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, कृषि एवं किसान कल्याण विभाग में नए कृषि सचिव कौन बने हैं? मनोज आहूजा। खेल विभाग की नई खेल सचिव कौन बने हैं? सुजाता चतुर्वेदी। नागरिक उड्डयन मंत्रालय के नए सचिव कौन बने हैं? Rajiv Bansal. Federation of Indian fantasy sports के नए महानिदेशक कौन बने हैं? जॉय भट्टाचार्य। भारत के नए विदेश सचिव कौन बने हैं? विनय मोहन क्वात्रा, ये आपको याद रखना है। भारत के नए वित्त सचिव कौन बने हैं? टी वी सोमनाथन। वर्तमान में भारत के राजस्व सचिव कौन है? तरुण बजाज। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन बने हैं? रितेश चौहान, ये आपको याद रखना है। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? विजय सांपला, ये आपको याद रखना है। वर्तमान में भारत के रक्षा सचिव कौन है? अजय कुमार। वर्तमान में भारत के कैबिनेट सचिव कौन है? राजीव गाबा। वर्तमान में भारत के गृह सचिव कौन है? अजय कुमार भल्ला। सहकारिता मंत्रालय के नए सचिव कौन बने हैं? ज्ञानेश कुमार, ये आपको याद रखना है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नए निजी सचिव कौन बने हैं? विवेक कुमार, ये भी आपको याद रखना है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नए सलाहकार कौन बने हैं? तरुण कपूर। प्रधानमंत्री कार्यालय में संयुक्त सचिव किसे नियुक्त किया गया है? मीरा मोहंती को, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, देश के नए वाणिज्य सचिव कौन बने हैं? वी वी आर सुब्रमण्यम. देश के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन बने हैं? सुरेश एन पटेल, ये आपको याद रखना है। भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यूआईडीएआई के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन बने हैं? सौरभ गर्ग। विदेश मंत्रालय के नए प्रवक्ता कौन बने हैं? अरिंदम बागची। भारत के वर्तमान में महान्यायवादी का क्या नाम है? के के वेणुगोपाल।
भारत के पहले लोकपाल कौन नियुक्त हुए हैं? पिनाकी चंद्र घोष, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है National Association of Software and Services Company यानी कि नैस्कॉम के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? कृष्णन रामानुजम। ग्रामीण विद्युतीकरण निगम लिमिटेड के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? Vivek Kumar Dewangan. Central Coalfields Limited के नए निदेशक कौन बने हैं? रामबाबू प्रसाद। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण यानी कि जीएसआई के नए महानिदेशक कौन बने हैं? डॉक्टर एस राजू, ये आपको याद रखना है। जीएसआई का फुल फॉर्म है friends Geological Survey of India. इसकी स्थापना 4 मार्च अठारह सौ इक्यावन में हुई है। मुख्यालय इसका कोलकाता पश्चिम बंगाल में है। वन अनुसंधान संस्थान की नई निदेशक कौन बनी है? रेणु सिंह, ये आपको याद रखना है। भारतीय विज्ञापन मानक परिषद की नई सीईओ कौन बनी है? मनीषा कपूर, ये आपको याद रखना है। भारतीय दलहन और अनाज संघ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? विमल कोठारी, ये आपको याद रखना है। भारतीय भुगतान परिषद के अध्यक्ष कौन बने हैं? विश्वास पटेल, ये आपको याद रखना है। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के नए निदेशक कौन बने हैं? डॉक्टर उन्नी कृष्णन नायर, ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डीआरडीओ की रक्षा अनुसंधान और विकास प्रयोगशाला यानी कि डीआरडीएल के नए निदेशक कौन बने हैं? श्रीनिवास मूर्ति। बीसीसीआई ने किसे टीम इंडिया के नए मुख्य कोच नियुक्त किया है? राहुल द्रविड़ को। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? इकबाल सिंह लालपुरा। केंद्र सरकार द्वारा सेमिकॉन इंडिया के लिए एक सलाहकार समिति का गठन किया गया है। इस समिति के अध्यक्ष कौन बने हैं? अश्विनी कुमार, जो कि केंद्रीय रेल और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री हैं। अगला प्रश्न, भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग मंडल यानी कि एसोकैम के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? Sumant Sinha. Delhi Metro Rail Corporation के नए प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? Vikas Kumar. Broadcast Audience Research Council India यानी कि बार्क इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? शशि सिन्हा। किस भारतीय को अंतर्राष्ट्रीय विधि आयोग के लिए निर्वाचित किया गया है? विमल पटेल को, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, राज्यसभा के नए महासचिव कौन बने हैं? प्रमोद चंद्र मोदी। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के लोकपाल किसे बनाया गया है? जी के जैन को। राष्ट्रीय क्रिकेट अकादमी के अगले प्रमुख कौन बने हैं? वीवीएस लक्ष्मण। फिक्की के नए महानिदेशक कौन बने हैं? अरुण चावला, ये आपको याद रखना है। फिक्की का full form friends Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry, Hindi में इसे भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ कहते हैं। इसकी स्थापना 1927 में हुई है, मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। राष्ट्रीय कंपनी कानून अपीलीय न्यायाधिकरण एनसीलैट के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? अशोक भूषण। भारतीय बैंक संघ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? अतुल कुमार गोयल, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के फिर से अध्यक्ष कौन बने हैं? प्रियंक कानूनगो, ये आपको याद रखना है। भारत पे के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? रजनीश कुमार, ये आपको याद रखना है। भारतीय भारोत्तोलन महासंघ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सहदेव यादव।
भारतीय इस्पात संघ के नए महासचिव और कार्यकारी प्रमुख कौन बने हैं? आलोक सहाय, ये आपको याद रखना है। आयुध निदेशालय के पहले महानिदेशक कौन बने हैं? ई आर शेख, ये आपको याद रखना है। आर्थिक विकास संस्थान के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? नंद किशोर सिंह, ये आपको याद रखना है। टाटा सन्स के अध्यक्ष कौन बने हैं? एन चंद्रशेखरन, ये आपको याद रखना है। टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड की स्थापना फ्रेंड्स अठारह में हुई है, मुख्यालय इसका मुंबई में है। भारतीय हज समिति के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? अब्दुल्ला कुट्टी, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण एनएचएआई की नई अध्यक्ष कौन बनी है? अलका उपाध्याय, ये आपको याद रखना है। भारतीय अंतरिक्ष संघ के पहले अध्यक्ष कौन बने हैं? जयंत पाटिल, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। और फ्रेंड्स उपाध्यक्ष हैं भारतीय अंतरिक्ष संघ के राहुल वत्स, ये भी आपको याद रखना है। एयर इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? नटराजन चंद्रशेखरन। राष्ट्रीय वित्तीय रिपोर्टिंग प्राधिकरण के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? अजय भूषण पांडे, ये आपको याद रखना है। भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? हर्षवंती बिष्ट। दूरसंचार विवाद निपटान और अपीलीय न्यायाधिकरण यानी कि टीडी सेट के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? डीएन पटेल। विश्व एलपीजी एसोसिएशन के भारतीय अध्यक्ष कौन बने हैं? श्रीकांत माधव वैद्य, ये आपको याद रखना है। और मुख्यालय है विश्व एलपीजी एसोसिएशन का फ्रांस में, ये भी आपको याद रखना है फ्रेंड्स। अगला प्रश्न, Federation of Indian Chambers of Commerce and Industries यानी कि फिक्की के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? संजीव मेहता, ये आपको याद रखना है। रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष और सीईओ कौन बने हैं? वी के त्रिपाठी। रेलवे सुरक्षा बल सेवा के महानिदेशक कौन है? Sanjay Chandra. National asset reconstruction company के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? प्रदीप शाह, ये आपको याद रखना है। ऑडिट ब्यूरो ऑफ सर्कुलेशन के नए अध्यक्ष या प्रमुख कौन बने हैं? देवव्रत मुखर्जी, ये आपको याद रखना है। National rifle association of India के फिर से अध्यक्ष कौन बने हैं? Raninder Singh. Stop TV partnership board के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? मनसुख मंडाविया जी, ये आपको याद रखना है। वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष का क्या नाम है? ओम बिरला, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, किसे लोकसभा का नया महासचिव नियुक्त किया गया है? उत्पल कुमार सिंह को। वर्तमान में राज्यसभा के विपक्ष के नेता कौन है? मल्लिकार्जुन खड़गे। राज्यसभा में सदन के नेता कौन नियुक्त हुए हैं? पीयूष गोयल, ये भी आपको याद रखना है। बैड बैंक के पहले अध्यक्ष कौन बने हैं? पदम कुमार माधवन, ये आपको याद रखना है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? अरुण कुमार मिश्रा, ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट बॉडी है। एनएचआरसी, इसका फुल फॉर्म है नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन, हिंदी में इसे राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग कहते हैं। इसकी स्थापना 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में हुई है। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। मोटो है इसका सर्वे भवन्तु सुखिन, मे ऑल बी हैप्पी, ये आपको याद रखना है।
भारतीय महिला राष्ट्रीय फुटबॉल टीम की नई कोच कौन बनी है? थॉमस डेनरबी, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण डब्ल्यूएआई के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? संजीव कुमार। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के नए महानिदेशक कौन नियुक्त हुए हैं? अजय माथुर। भारतीय मुक्केबाजी महासंघ के फिर से अध्यक्ष कौन बने हैं? अजय सिंह। भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष कौन है? जेपी नड्डा। सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? नरेंद्र मोदी। अखिल भारतीय शतरंज संघ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? संजय कपूर, ये आपको याद रखना है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? ग्रेग बार्कले, ये आपको याद रखना है। भारत पर्यटन विकास निगम के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सांबित पत्रा। राष्ट्रीय महिला आयोग की फिर से अध्यक्ष कौन बनी है? रेखा शर्मा। भारतीय स्टेट बैंक के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दिनेश कुमार खारा, ये आपको याद रखना है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो के अध्यक्ष कौन है? तो एस सोमनाथ, ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। इसरो का full form friends Indian Space Research Organisation और इसका मुख्यालय बेंगलुरु कर्नाटक में है। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के नए राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन बने हैं? डॉक्टर जयलाल। देश के नए नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कि कैग कौन बने हैं? गिरीश चंद्र मुर्मू, ये आपको याद रखना है। हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? ज्ञानेंद्रो निम्बोबाम, ये आपको याद रखना है। भारतीय सॉफ्टबॉल महासंघ की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? नीतल नारंग, ये आपको याद रखना है। एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? एडिले सुमेरवाला। भारत के नए मुख्य सूचना आयुक्त कौन नियुक्त हुए हैं? Yashvardhan Sinha. Steel Authority of India Limited यानी कि सेल की पहली महिला अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? सोमा मंडल को, यह आपको याद रखना है। भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन प्राधिकरण केंद्र यानी कि इन स्पेस के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? पवन गोयनका, ये आपको याद रखना है। भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण यानी कि ट्राई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? डॉक्टर पी डी वाघेला, ये आपको याद रखना है। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? अशोक गुप्ता, ये आपको याद रखना है। प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? अविक सरकार, ये आपको याद रखना है। नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के नए चेयरमैन कौन बने हैं? परेश रावल, ये आपको याद रखना है। तो फ्रेंड्स, ये थे हमारे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अब इस वीडियो का एक और महत्वपूर्ण पार्ट आ गया जो कि है टेस्ट पार्ट, जिसमें मैं आपसे ऊपर पढ़ाए क्वेश्चंस में से किन्हीं दो क्वेश्चंस का टेस्ट लेने वाला हूं और आपको टेस्ट के क्वेश्चंस का आंसर हमारे कमेंट बॉक्स में देना है, क्वेश्चन नंबर लिख के उसके सामने सही आंसर। पहला प्रश्न टेस्ट का, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? ये रहे आपके चार ऑप्शंस। सेकंड क्वेश्चन, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी कि आईसीआर के नए महानिदेशक कौन बने हैं? ये रहे आपके चार ऑप्शंस।
तो ये था टेस्ट पार्ट। फ्रेंड्स, हमारी अर्धवार्षिक Current Affairs की बुक लॉन्च हो चुकी है, जिसमें हमने जनवरी से जून तक के सभी Current Affairs को टॉपिक वाइज वन लाइनर फॉर्म में और एमसीक्यूज फॉर्म में आपके लिए प्रोवाइड करवाया है। और इस बुक के लास्ट में हमने पंद्रह टेस्ट के सेट्स भी रखे हैं, जिससे कि आपके Current Affairs की काफ़ी अच्छे तरीके से तैयारी हो जाएगी। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये बुक आपको हर एक एग्जाम में काफ़ी मदद करने वाली है। और इस बुक को आप अमेजॉन और फ्लिपकार्ट से भी बाय कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा। और फ्रेंड्स, जब भी आप इस बुक को बाय करें तो इस पर हमारे चैनल के ट्रेडमार्क को देखकर ही बाय करें। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो, जिसमें मैंने आपको वर्तमान में कौन क्या है भारत में काफ़ी डिटेल में पढ़ा दिया। आशा करता हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो का कंटेंट और क्वालिटी पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और अपना फीडबैक हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। तो चलिए अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and wish you all the best.